आप लोगों ने बैलगाड़ी, रथ या ट्रेन देखी होगी। जब ट्रेन या फिर रथ चलता है तो उसमें जो है उसके व्हील में, पहिए में जो है स्पार्क होता है, चिंगारियाँ निकलती है। अब ये जो चिंगारियाँ निकलती है, क्यों निकलती है, क्या रीज़न है? तो जब ट्रेन चलती है तो उसमें जो है घर्षण लगता है। घर्षण जो है एक प्रकार का बल है। बल यानी कि आप लोगों ने देखा होगा एक्सरसाइज के दौरान जो है कोई व्यक्ति जब पुश करता है, धक्का लगाता है या अपनी ओर किसी वस्तु को खींचता है, पुल करता है, तो उसको हम बल कहते हैं। या आप लोगों ने मेट्रो स्टेशन, रेलवे स्टेशन या मॉल वगैरह में देखा होगा कि सामान रखने के लिए ट्रॉली बैग का जो यूज़ किया जाता है, क्यों? ताकि उसमें खींचना पड़ता है। ट्रॉली बैग को जो खींचते हैं उस खिंचाव को ही हम बल कहते हैं। आज हम पढ़ेंगे एट क्लास की science का चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है बल तथा दाब। तो आप लोग जो है बल और दाब के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं कि बल किसे कहा जाता है और दाब किसे कहा जाता है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि जो ट्रेन होती है, ट्रेन की पटरियों पर जब ट्रेन चलती है इस तरह से, तो इसमें आपने देखा होगा कि इसके बीच में जो है चिंगारी सी जैसे उठ रही है, ठीक वैसे ही चिंगारी ट्रेन की पटरियों से निकलती है। या तुमने बहुत सा देखा होगा कि जो घोड़े जो हैं जब रथ के साथ में रोड पर दौड़ते हैं तो इस तरह से उसमें भी चिंगारियाँ निकलती है। तो ये जो चिंगारी निकलती है, आपने सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? आखिर ये चिंगारी जो निकल रही है किस कारण से निकल रही है, क्या होता है? तो उसी को यहाँ पर कहा जाता है घर्षण, जो कि हमारा ये संपर्क बल में आता है। ठीक है, अब घर्षण मतलब क्या है इसको हम आगे वीडियो में देखेंगे। फिलहाल अभी हमें जो इसमें पढ़ना है, हमें बल और दाब के बारे में पढ़ना है कि बल किसे कहा जाता है और दाब किसे कहा जाता है। तो आइए देखें कि बल किसे कहा जाता है। बल को इंग्लिश में Force भी कहा जाता है। बल क्या है? किसी वस्तु पर लगने वाले अपकर्षण, जिसको हम धक्का भी बोलते हैं, या अभिकर्षण, जिसको हम खिंचाव कहते हैं, ये जो है इसी को हम बल कहते हैं। यानी कि आपने देखा होगा जैसे कि हमारे पास में कोई वस्तु है उसको धकेला जा रहा है तो हम उसी को कहते हैं बल। या फिर आपने देखा होगा कि हमारे पास में कोई वस्तु है उसको ज़बरदस्ती खींचा जाता है, तो ये जो खींचा जा रहा है वस्तु को, हम इसी को बल कहते हैं। बल के अगर हम एसआई मात्रक की बात करें कि एसआई मात्रक क्या होता है बल का, तो एसआई मात्रक का पहले तो मतलब पता होना चाहिए कि असल में एसआई मात्रक होता क्या है। तो एसआई मात्रक का मतलब है कि हम जो है किसी भी वस्तु को, किसी भी चीज़ को जो मापते हैं, मेज़र करते हैं, उसको किस में दर्शाया जाता है, किस में लिखा जाता है, हम उसी को कहते हैं एसआई मात्रक। जैसे कि आपने दूरी देखी होगी, दूरी को जो है मीटर, किलोमीटर सेंटीमीटर, इसमें जो मापा जाता है हम इसी को कहते हैं, ये जो मीटर, किलोमीटर, सेंटीमीटर है, इसी को हम एसआई मात्रक कहते हैं दूरी का। या आपने देखा होगा जो लिक्विड वाली चीज़ें हैं, बहने वाली चीज़ें हैं, हम उन सभी वस्तुओं को जो मेज़र करते हैं, जैसे पानी हो गया, पेट्रोल हो गया, इन सभी चीज़ों का हम मेज़र करते हैं लीटर में, ठीक है। या कोई वज़नदारी चीज़ हो गई जिसमें वज़न होता है, वेट होता है, भार होता है, हम उस वस्तु को जो मेज़र करते हैं उसको मेज़र किया जाता है किलोग्राम या ग्राम में, ठीक है। ये जो किलोग्राम या ग्राम है या लीटर है, मीटर है, हम इन सभी को कहते हैं एसआई मात्रक, ठीक है। तो इसी तरह से बल जो है, जो बल लग रहा है किसी वस्तु पर, उस बल को ही हम जो मेज़र करते हैं, उस मेज़र जो करते हैं उसी को हम कहते हैं एसआई मात्रक, जिसमें उसको मेज़र किया जाता है। तो बल का जो एसआई मात्रक है वो न्यूटन होता है। इसके बाद हमें देखना है कि बल जो है वो कितने प्रकार का होता है। बस में कितने प्रकार के हैं? केवल दो प्रकार के। बल दो प्रकार के होते हैं, जैसे कि हमारे पास पहला है संपर्क बल और दूसरा है असंपर्क बल। अब सवाल यह आता है कि संपर्क बल किसे कहा जाता है और असंपर्क बल किसे कहा जाता है, तो इसको हम देखेंगे आगे वीडियो में। फिलहाल अभी यहाँ पर हम जान लेते हैं कि हमारे पास में जो संपर्क बल लग रहा है वो कितने प्रकार का होता है। तो संपर्क बल दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से? एक है पेशीय बल और एक है घर्षण। पेशीय बल किसे कहा जाता है, घर्षण बल किसे कहा जाता है, ये हम देखेंगे आगे वीडियो में। फिलहाल अभी हम यहाँ पर जान लेते हैं कि हम असंपर्क बल कितने प्रकार के होते हैं। तो असंपर्क बल हमारे पास में तीन प्रकार के होते हैं। तीन प्रकार कौन-कौन से हैं? चुंबकीय बल, स्थिर वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल। अब ये स्थिर वैद्युत बल, चुंबकीय बल और गुरुत्वाकर्षण बल कौन-कौन से होते हैं, इनको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।